देश के लिए जननायक बनकर उभरे rahul gandhi अब नेता प्रतिपक्ष बन चुके हैं। नमस्कार, khabarhaat देखो और सुन रहे हैं आप और आपके लिए लेकर आए हैं हमारा एक खास वीडियो जहां पर हम आपको बताएंगे कि नेता प्रतिपक्ष बने rahul gandhi की कितनी Salary होगी, क्या सुविधाएं उन्हें मिलेंगी, क्या शक्तियां उनके पास होंगी। वो rahul gandhi जिनसे उनका सरकारी आवास छीन लिया गया था, अब उन्हें फिर से सरकारी आवास मिलेगा जो उस आवास से जो उनसे छीन लिया गया था उससे कई मायनों में बेहतर होगा। ल्यूटन जोन में एक लंबा चौड़ा बंगला, चार सर्वेंट क्वार्टर, दो गैराज, हरा भरा लॉन। rahul gandhi को अब एक बहुत ही आलीशान और शानदार बंगला अलॉट होगा जो कैबिनेट मिनिस्टर को होता है। ये बंगला टाइप एट का होगा जो पूरे 8250 स्क्वायर फीट के एरिया में होगा। ड्राइवे इसका एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है, एक हिस्सा होता है जिससे सीधी गाड़ी अंदर तक पहुंचती है। rahul gandhi को एक सरकारी गाड़ी और ड्राइवर भी दिया जाएगा। Drawing room, living room, dining area और सात बड़े हवादार कमरे अब बेहद ही शानदार बंगलो जो है rahul gandhi को अलॉट होने वाला है, क्योंकि वह बन चुके हैं लीडर ऑफ अपोजिशन। नेता प्रतिपक्ष यानी लीडर ऑफ ऑपोजिशन विपक्ष में बैठने वाले नेता को कहते हैं। हालांकि जिस दल के पास सदन की कुल सीटों का दस फीसदी सीट होती है, उसी दल के एक सांसद को सहमति से विपक्ष अपना नेता चुनता है। आपको बता दें कि अगर विपक्ष को किसी भी दल के पास कुल सीटों का दस प्रतिशत नहीं हो तो स्थिति में सदन में कोई भी नेता विपक्ष नहीं होता है। लेकिन ये परिस्थितियां अब बदल चुकी हैं। rahul gandhi की कांग्रेस पार्टी ने निन्यानवे सीट जीतकर जो है सबसे बड़ी दूसरी पार्टी बनकर नेता प्रतिपक्ष के इस स्थान पर अपना कब्जा किया है और rahul gandhi को सर्वसहमति के साथ नेता प्रतिपक्ष चुना गया है। आप बात करेंगे नेता प्रतिपक्ष के पास क्या पावर्स होती हैं। नेता प्रतिपक्ष कई महत्वपूर्ण समितियों जैसे सार्वजनिक लेखा, सार्वजनिक उपक्रम समेत कई समितियों के सदस्य होता है। कई संयुक्त संसदीय पैनलों में होने के अलावा नेता प्रतिपक्ष कई चयन समितियों का भी हिस्सा होते हैं, जो प्रवर्तन निदेशालय ईडी और केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई जैसी केंद्रीय एजेंसियों के प्रमुख की नियुक्ति करती हैं। इसके साथ ही वह केंद्रीय सतर्कता आयोग और केंद्रीय सूचना आयोग जैसे वैधानिक निकायों के प्रमुख की नियुक्ति करने वाली समितियों का भी सदस्य होते हैं।
अब बात कर लेते हैं बेहद दिलचस्प कड़ी की। आपको जानकारी देंगे कि नेता प्रतिपक्ष की सैलरी कितनी होती है। लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद कैबिनेट मंत्री के बराबर होता है। ये पद काफी अहम माना जाता है। इस पद पर बैठे व्यक्ति को केंद्रीय मंत्री के बराबर वेतन, भत्ते और अन्य सुविधाएं मिलती हैं। जानकारी के मुताबिक नेता प्रतिपक्ष को प्रतिमाह तीन लाख तीस हजार रुपए सैलरी मिलती है। इसके अलावा कैबिनेट मंत्री को मिलने वाले आवास के स्तर पर बंगला और ड्राइवर समेत एक कार मिलती है। इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष को लगभग चौदह स्टाफ मिलते हैं, जिसका खर्च सरकार वहन करती है। संसद भवन के अलावा भी कई महत्वपूर्ण विषयों पर नेता प्रतिपक्ष प्रधानमंत्री के साथ बैठक करते हैं और विचार विमर्श करते हैं। प्रमुख नियुक्तियों में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बहुत सी ऐसी एजेंसियां जो देश के लिए महत्वपूर्ण रोल अदा करती हैं, उनमें नेता प्रतिपक्ष सदस्य होते हैं और उन एजेंसियों के जो भी प्रमुख नियुक्त किए जाते हैं उसमें नेता प्रतिपक्ष की भी पूरी राय ली जाती है। साथ ही बात करेंगे नेता प्रतिपक्ष के रूप में जो व्यक्ति चुना जाता है उसे क्या-क्या सुविधाएं मिलती हैं। नेता प्रतिपक्ष जो कि कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है, इसलिए उन्हें हर सुविधा मिलती है। एक मंत्री को जो सुविधा मिलेगी, मसलन उन्हें आवास, स्वास्थ्य, सुरक्षा सब कुछ उपलब्ध कराया जाता है और वह उसी तरह का होगा जैसा एक कैबिनेट मंत्री को मिलता है। उन्हें मुफ्त हवाई, रेल यात्रा जैसी सुविधाएं मिलेंगी। तीन लाख से अधिक उनका वेतन होगा, जैसा कि हमने आपको विस्तार से बताया है। साथ ही सचिवालय में उन्हें अपना एक ऑफिस भी मिलता है। शैडो प्रधानमंत्री होंगे rahulgandhi। विपक्ष का नेता शैडो प्रधानमंत्री होता है। इसके पास एक शैडो मंत्रिमंडल होता है जो चुनाव में अपनी पार्टी के बहुमत प्राप्त करने या वर्तमान सरकार के त्यागपत्र देने की स्थिति में सरकार बनाने की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार होता है। यानी कि भविष्य में अगर ऐसी परिस्थितियां बनती हैं तो फिर उसके लिए शैडो प्रधानमंत्री के तौर पर नेता प्रतिपक्ष अपनी भूमिका निभाता है। और इसी नाते राहुल की भूमिका न केवल सरकार का विरोध और आलोचना करना होगी, बल्कि सरकार के गिरने की स्थिति में वैकल्पिक सरकार बनाना भी उनकी जिम्मेदारी होगी, जिसके लिए उन्हें तैयार हमेशा रहना पड़ेगा। तो ये आपको बता रहे थे नेता प्रतिपक्ष की शक्तियों, सुविधा और सैलरी के बारे में। ये हमारा विशेष वीडियो जिसमें हम आपको ये बता रहे थे कि rahulgandhi जब नेता प्रतिपक्ष बने हैं तो उन्हें क्या सुविधाएं मिलेंगी। इसी के साथ आपको बता दें कि जब से दो हज़ार चौदह से एनडीए सरकार का कार्यकाल है, ये तीसरी दफा अब जाकर नेता प्रतिपक्ष बने हैं, क्योंकि उससे पहले कोई भी दल जो है उसके पास इतनी सीटें नहीं थी कि वो अपना नेता प्रतिपक्ष चुनते, इसलिए पिछले दस सालों से नेता प्रतिपक्ष नहीं चुना गया और सदन में कोई भी नेता प्रतिपक्ष नहीं था। लेकिन इस बार परिस्थितियां बनी हैं और अपनी भारत जोड़ो यात्रा से जननायक बनकर उभरे rahul gandhi इस बार कांग्रेस पार्टी के सबसे बड़े लीडर के तौर पर भी उभरे हैं। rahul gandhi ने जिस तरह से चुनावी प्रचार प्रसार किया, अपने धाकड़ और बेबाक अंदाज के साथ लोगों के बीच उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाते हुए हर तरह के नैरेटिव और प्रोपेगेंडा पर पूरी तरह से पानी फेरा है। rahul gandhi, जिनसे उनका सरकारी आवास छीना गया था, अपने बेहद शानदार कमबैक के साथ नेता प्रतिपक्ष बनते हुए अब उन्हें एक सरकारी आवास बतौर नेता प्रतिपक्ष अलॉट होने जा रहा है और बहुत सी सुविधाएं उन्हें मिलेंगी, जिनका हमने विस्तार से आपको सारा ब्यौरा दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, आप जुड़े हमारे साथ इस खास कड़ी में।